मुझे याद है जौनपुर में फेक इनकाउंटर किया गया। अभी प्रतापगढ़ की घटना है जहां एसटीएफ का एक कस्टोडियल डेथ है प्रतापगढ़ की, उसमें आपने क्या कार्रवाई की? या मुझे जौनपुर में याद है पुजारी यादव जिसका you know fake घटना हुई थी, उसके बाद एसटीएफ के लोग पहुंचे, जेल गए वो कई लोग, दबाव बना रहे थे कि केस वापस ले ले परिवार। जब गांव वाले निकल करके आ गए तो पुलिस के लोग कहते हैं कि हम बिजली का बिल लेने आए थे। रात में बिजली का बिल लेने कौन जाएगा प्राइवेट ड्रेस में, सोचिए आप।
ये सियासत है साहब, यहाँ जब सत्ता में नहीं होते तो सब कुछ फेक ही नज़र आता है। शायद ऐसा ही कुछ सपा प्रमुख और यूपी मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav कहने की कोशिश कर रहे हैं। जुबां पर नाम भले ही बदायूं का ना हो, पर इशारों ही इशारों में खाकी पर सवाल खड़े कर रहे हैं। करें भी तो और क्या, क्योंकि सियासी पिच पर बुरी तरह से क्लीन बोल्ड हो चुके हैं Akhilesh Yadav. इसलिए बस मुद्दों को ढूंढकर नेताजी की बची खुची विरासत को बचाए रखने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के बदायूं में जो हुआ उसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया। रमज़ान जैसे पाक महीने में साजिद कैसे शैतान बनकर हैवानियत का खेल खेल कर चला गया, यह किसी से छिपा नहीं है। बच्चे इस दुनिया में नहीं हैं। साजिद अपने कर्मों की सज़ा पा चुका है, लेकिन सियासत को किसी के जीने मरने से क्या फ़र्क पड़ता है। उसकी रोटी तो गर्म और नरम ही होनी चाहिए। यही वजह है कि अब इस मामले में सियासत शुरू हो गई है। सपा और बीजेपी एक दूसरे पर हमलावर हो गए हैं। बदायूं के मामले में समाजवादी पार्टी ने जहां आरोप लगाया है कि भारतीय जनता पार्टी अपराधियों को संरक्षण देती है, वहीं भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि इस मामले में कड़ी कार्रवाई हुई है। अखिलेश ने इशारों में खाकी पर जो सवाल खड़े किए हैं वो साफ समझ ही आ रहे हैं। पार्टी की मीडिया विंग भी इस मौके को छोड़ना नहीं चाहती है। शायद यही वजह है कि एक ट्वीट में पूरी भड़ास निकाल डाली। बदायूं कांड पर सपा के मीडिया सेल द्वारा सोशल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट किया गया, जिसमें लिखा गया, भाजपा यूपी में दंगा फसाद, सांप्रदायिक तनाव खड़ा करके चुनाव जीतना चाहती है और इसी कारण से ऐसी घटनाओं को खुद अंजाम दिलवा रही है और जिलों में सांप्रदायिक तनाव पैदा करवा रही है, जिसका परिणाम बदायूं की आज की घटना है। भाजपा जब जनता के असल मुद्दों से हार चुकी है तो धार्मिक विवाद, धार्मिक लड़ाई ही भाजपा का आखिरी हथियार बची है। भाजपा के इशारों पर ही कई गुंडे बदमाश खुले घूम रहे हैं और भाजपा के इशारों पर ही ऐसी वारदातें कर रहे हैं जिसके कारण समाज में लड़ाई झगड़ा बढ़ रहा है। जान मासूमों की गई, इंसानियत की मौत हुई, लेकिन सपा मीडिया सेल को पूरा मामला हिंदू मुस्लिम से जुड़ा दिखाई दे रहा है। घटना से कोई लेना देना नहीं।
सीधे चुनावी खतरा बताते हुए बीजेपी को घेरने की कोशिश हो रही है। इस पूरे मामले में चाचा जी कहां पीछे रहने वाले थे। बदायूं से टिकट मिल ही चुका है तो शिवपाल सिंह यादव ने इस दरिंदगी के मामले में आरोपी साजिद के एनकाउंटर पर प्रदेश सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है। उनका मानना है कि प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर फेल है। कहना है कि आरोपी के एनकाउंटर से पहले पुलिस को घटना का खुलासा कर देना चाहिए था। वहीं जब सवाल उठे तो जवाब क्यों नहीं आएगा? सियासत की रोटियां खाली सपा को थोड़े ना सेकना है। इसी मुद्दे पर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने भी हुंकार भरी। सोशल मीडिया साइट एक्स पर उन्होंने लिखा, सपा में नैतिकता नाम की कोई चीज़ बची है तो बदायूं मामले में राजनीति ना करें। वैसे सपा और अपराधियों का संबंध यूपी का बच्चा बच्चा जानता है। यह बहुत पीड़ादायक जघन्य अपराध है। दो अबोध बालकों की निर्मम हत्या की गई है। पुलिस कार्रवाई कर रही है। लोगों से शांति और धैर्य बनाए रखने की अपील है। यहाँ ये समझने की कोशिश मत करिएगा हुजूर कि हम किसी पार्टी या व्यक्ति विशेष के खिलाफ को समझाना चाहते हैं, बल्कि अंदाज़ा लगाइए इन नेताओं के ज़मीर का कि जिस घटना पर पूरा देश रो रहा है, कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े हो रहे हैं, मुद्दा सीधे हिंदू मुसलमान तक पहुंच चुका है। ऐसे में चुनावी माहौल की आग में ये नेता किस तरह पेट्रोल डालने का काम कर रहे हैं। हम तो बस यही कहेंगे कि आप भी समझिए और मौका नज़दीक है, ऐसे लोगों को करारा जवाब दीजिए। अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई हो तो हमारे चैनल कालखंड को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम उठाते हैं आपके हक की आवाज़ पुख्ता सबूतों के साथ। जय हिंद, जय भारत।